बरुवा मंगल पर डॉक्टर हनुमान ने दिये सभी को निरोगी होने का वर्दान भिन्निस जिले की महगाव तहसील में स्थापेत दधरवा सरकार हनुमान मंदिल पूरे देश में विख्यात हैं यहां प्रतेक प्रकार की दर्द का हरण हो जाता है इसलिए इससे दर्द रवा सरकार के नाम से पूझा जाता है यहां के हनुमान जी को डॉक्टर हनुमान के नाम से देश विदेश में जाना जाता है यहां ऐसी मानिता है कि डॉक्टर हनुमान उनके सभी आसाधे रोगों का सटीक इलाज करते हैं जिनके इलाज सामने डॉक्टर की बस में नहीं हैं यहां देश्विदेश के अजारु भक्त रोजाना दर्शन के लिए आते हैं और उत्तम कामना स्रास्तिकी लेकर आशिवात प्राप्त कर अपने घर जाते हैं यहां दंधरवा धाम की पांसो वर्ष पुरानी हर्मान जी की सध्धमूर्टी स्थापत है जो कीन रत्य मुद्रा में हैं और पूरी देश में ऐसी कही नहीं है विश्व के हर कोने कोने से लोग यहां असादे रोगों के निदान के लिए प्रार्थना और अरजी लगाते हैं यहां से स्वस्थों कर जाते हैं और रीनलाज हैं आंची निखले भवोती से लोगों को रोगों से मुक्ति मिल जाती हैं यहां पुरानी मानेता है कि हनुमान जी के अनन्य भक्त हुआ करते थे साधू शिव कुमार्दास जिनको कैंसर था यहां अनुमान जी से अंतिम दर्शन कर विदा मांगने आए थे उसी रात्री उन्होंने यहां विश्राम किया फिर अर्ध रात्री में हनुमान जी आला पहन कर स्वाम डॉक्टर की जाता है प्रशासन को भी यहां मुस्तादी से इंतजाम करना परता है परंतु मजी की बात यह है कि यहां भीने जिले में पदस्त पुलिस प्रशासन के लोग स्वता यहां महिनों और सालों पहले ड्यूटी लगवाने के लिए आवेदन दंद्रवा सरकार के चर्णु में लगाते दिखाई देते हैं जिनकी ड्यूटी लग जाती है वो सायम को भौत भागय शाली समझते हैं यह यहां भी डॉक्टर हनुमान से निरोगी जीवन की काम ना करते हैं तो आए उनकी दरवार में सायम अपने परिवार को निरोगी होने का वर्दान डॉक्टर हनुमान से ले कर जाएं। सवा महीने बाद मैंने या लंगर खाया चार पूरी खाय थी का मैं एक निवाला तक नहीं खा पा रहा था। सब्सक्राइब देता हूं कि डॉक्टर हनुमान जी का विग्रह दंडरवा धाम में ही विराजमान है अंतर राश्टी स्तर पर हनुमान जी की अनेक रूप हैं बहुत मंदर हैं हजारों लेकिन डॉक्टर हनुमान यहीं बैठे हुए हैं। उन सभी रोगों का निदान डाक्टर हनुमान जी करते हैं तन रहुए सरकार ये विशेश्ता है